दो जानकारियाँ देने वाला हूँ। पहली जानकारी bijli bill से संबंधित है, दूसरी जानकारी homegaurd bharti की है। तो दोनों जानकारी आपको विस्तार से देने वाला हूँ, बने रहिए इस Video में शुरू से आखिर तक। चलिए Video शुरू करते हैं। तो पहली जानकारी आपको दे देता हूँ bijli bill से संबंधित। पहले क्या होता था, अगर आपने बिजली का बिल आपके पास ज़्यादा आया है तो आप स्कीम के हिसाब से तो आपकी किस्तें बना दी जाती थी अधिकारियों के द्वारा। लेकिन अब अब जो है, अब जो उपभोक्ता है वह खुद ही अपनी किस्त बना सकता है और उसको ऑनलाइन जमा कर सकता है। आप अपनी किस्त एक हज़ार रुपये की बनवा सकते हैं, दो हज़ार की बनवा सकते हैं, तीन हज़ार तीन हज़ार रुपये की, जितनी मर्जी चाहे आप बनवा सकते हैं ऑनलाइन, और आप ऑनलाइन ही जमा करेंगे। तो ये शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा एक ट्रायल के तौर पर। तीन महीने का ये समय दिया गया है। अगर यह यह प्लान सफल रहता है तो इस स्कीम को तीन मह तीन महीने से आगे बढ़ाया जाएगा। तो पूरी पूरी संभावना है ये सफल हो जाएगी और इसको आगे भी बढ़ाया जाएगा। तो इसमें जो है सुविधा सुविधा से राजस्व में सुधार होने पर आगे भी इसे जारी रखने पर विचार किया जा सकता है। तो ये जो शुरुआत की गई है, जो लागू होगी 22 मार्च 2022 से तीन महीने तक, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं 22 मार्च 2022 से तीन माह, तो अप्रैल मई जून, हाँ तो तीन महीने हो जाएंगे, तो तब तक ये जारी रहेगी। तो आप अपना टुकड़ों में, ये किस्तों में अपना बिल जमा कर सकेंगे, जो कि एक आपके लिए बहुत अच्छी बात है ग्राहक के लिए, यानी कि उपभोक्ता के लिए। यह सुविधा ऑनलाइन दे दी गई है। जो वेबसाइट का नाम है जिस पर ऑनलाइन बिजली का बिल जमा करना है उसको मैं बता देता हूँ। तो ये जानकारी जो है उत्तर प्रदेश के लिए है, केवल ओनली उत्तर प्रदेश के लिए। तो उसमें जो वेबसाइट का नाम है U P E N E R G Y dot in, U P energy dot in, यह वेबसाइट है। इस पर आप अपना बिल आंशिक रूप से किस्त बना करके जमा कर सकते हैं। तो ये सुविधा दी गई है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। और दूसरी जानकारी की आ, आपको बता देता हूँ, उत्तर प्रदेश homegaurd bharti की। इस भर्ती की काफ़ी चर्चा हो रही थी उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले भी। अब इसके बारे में एक मीटिंग आयोजित की गई ये आयोजित की गई होमगार्ड व कारागार राज्य मंत्री धर्मवीर प्रजापति की ओर से पहली समीक्षा बैठक आयोजित की गई। उसमें कई मुद्दों पर चर्चा की गई, लेकिन जो मेन मुद्दे थे मैं उनको आपको बता देता हूँ। तो इसमें जो पुलिस की तर्ज पर महिला होमगार्डों को भी मातृत्व अवकाश का लाभ दिलाने की चर्चा की गई। जिस प्रकार पुलिस में मातृत्व अवकाश मिलता है, ऐसे ही जो होमगार्ड है महिलाएँ, तो उनको मातृत्व अवकाश दिलाने पर चर्चा की गई और रिक्त पदों पर जल्द भर्ती पर चर्चा की गई। जी हाँ, जो रिक्त पद चल रहे हैं होमगार्ड में, उस पर चर्चा की गई कि भाई इनको जल्द से जल्द भरा जाएगा। और सभी होमगार्डों को आयुष्मान भारत योजना के तहत स्वास्थ्य लाभ दिलाने का प्रस्ताव ये भी रखा गया है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है होमगार्ड के लिए, जो उसको स्वास्थ्य लाभ मिलेगा, जैसे आयुष्मान कार्ड बनता है तो इस प्रकार का लाभ उनको मिलने वाला है सभी होमगार्डों को आयुष्मान भारत योजना के तहत। और इसमें जो चर्चा की गई, जो मुख्य एक चर्चा हो रह गई है, तो महिला होमगार्ड को के जो है 20 परसेंट पद आरक्षित करने की तैयारी है। जी हाँ, 20 परसेंट पद महिलाओं के लिए आरक्षित करने की तैयारी है। और क्योंकि महिलाएँ होम होमगार्ड जो है बहुत कम बन पाती है, उनकी संख्या कम होती है, तो इससे अधिकतर महिलाओं का, ज़्यादातर महिलाओं का नंबर इसमें आ जाएगा, आराम से आ जाएगा। क्योंकि अगर 20 परसेंट जो पद है रिजर्व हो जाएंगे तो थोड़ा चयन में आसानी हो जाएगी। तो पहले इस प्रकार का व्यवस्था नहीं थी कि 20 परसेंट उनके लिए रिजर्व है, लेकिन अब इसकी पूरी पूरी तैयारी चल रही है 20 परसेंट आरक्षित करने की। तो ये महिलाओं के लिए एक अच्छी जानकारी है, खुशखबरी है। तो दोनों जानकारी मैंने आपको दी है। अगर दोनों जानकारी आपको अच्छी लगी है तो उसको Video को लाइक कर देना, और मिलते हैं ऐसे ही अन्य किसी Video के टॉपिक पर। तो जुड़े रहिए इस चैनल चैनल पर हमारे साथ में। तो Video को लाइक तो करना ही है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। बहुत बहुत धन्यवाद।